Welcome back to my YouTube channel students. आज हम देखेंगे नर्व के बारे में थोड़ा स्टडी करेंगे कि जो नर्व होती हैं वो कितने टाइप की होती हैं, कितनी होती हैं, उनके फंक्शन क्या हैं, वो किस टाइप की होती है, सेंसरी होती है, मोटर होती है या दोनों होती हैं, और वो क्या काम करती हैं, कहाँ से अराइज होती हैं, ये सारा हम इसमें देखेंगे और बहुत जल्दी से फिनिश करेंगे, बोर होने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको कैसे हम असेस करेंगे ये भी हम देखेंगे, जो कि आपके कभी-कभी वाई वाई और प्रैक्टिकल में भी एग्जामिनर्स पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ये उस वे से भी इम्पोर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, इसको हम निमोनिक की तरह देख सकते हैं कि हम कैसे इसका निमोनिक से याद कर पाएंगे। तो जो सबसे पहले जो आप दिख रहा है आपको पहला वाला कॉलम जो दिख रहा है राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में, सबसे लेफ्ट में, on occasion our trusty truck act funny very good vehicle anyhow. तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं कि कोई भी ओकेज़न में जो हमारा जो ट्रस्टी ट्रक है, यानी कि जो विश्वास पात्र, जो विश्वास ट्रस्ट है जिसमें हम ट्रस्ट कर सकते हैं, ऐसा जो ट्रक है वो काफ़ी एक्ट करता है, फ़नी एक्ट करता है, वेरी गुड व्हीकल है, किसी भी तरीके से बहुत अच्छा व्हीकल है। तो ये आप इस तरीके से उसे याद कर सकते हैं कि ये, ये आपको हेल्प करेगा कि आपकी जो नर्व के नाम लेने में आपको हेल्प करेगा कि नेमिंग आप उसको कर पाएंगे। तो सबसे पहला वो ओ है, ऑल्फैक्ट्री है। ऑल्फैक्ट्री जो नर्व होती है, सी, ये आप सी एन, सी एन लिखा है, जो सी एन वन का मतलब हो गया कि क्रेनियल नर्व, ठीक है। क्रेनियल मतलब हो गया ब्रेन से रिलेटेड, ठीक है। ब्रेन के अंदर ये जो होती है अराइज होती है, इसलिए इसको क्रेनियल नर्व बोलते हैं। तो जो ये क्रेनियल नर्व होती है, सबसे पहले वाली ऑल्फैक्ट्री हो गई, जिसको कि C N S, C N cranial nerve one बोल सकते हैं। और ये किस टाइप की होती है, ग्रीन से यहाँ पे मेंशन किया है। तो ये जो होती है सेंसरी होती है, ऑल्फैक्ट्री नर्व जो होती है वो सेंसरी नर्व होती है। अब ये सेंसरी है, मोटर है, बोथ है, यानी कि सेंसरी और मोटर दोनों तरीके की है। उसके लिए भी जो उसके लास्ट वाला जो राइट साइड में है उस निमोनिक से आप याद कर सकते हैं, जैसे कि some says marry money but my brother say big brain matter more. मतलब आप इसको किस इस तरीके से याद कर सकते हैं कि कुछ लोग बोलते हैं कि जो मैरी है, मतलब मैरी है जो, वो काफ़ी मनी आती है उसमें, मतलब आप ऐसे इसको आप समझ सकते हैं। जैसे मैरिज में, मैरिज में क्या होता है कि काफ़ी मनी मिलती है, डाउरी मिलती है, ऐसे आप समझ सकते हैं। लेकिन मेरा भाई बोलता है कि जो बिग ब्रेन है, यानी कि ब्रे-, ब्रेन का बिग होना, अ, बहुत सारा मैटर कर सकता है। मतलब जैसे आप उसमें ज़्यादा अर्न करेंगे, नॉलेज ज़्यादा इन्हेंस करेंगे अपनी, तो वो आपको पोजीशन में, अ, कोई अच्छी पोजीशन दिला सकता है, अच्छी से पोजीशन दिलाएगा तो म-, अच्छा से हम अर्न कर सकते हैं, ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको निमोनिक को याद कर सकते हैं कि ये जो है किस टाइप की नर्व है, सेंसरी है या मोटर है। इसके पहले वाले वर्ड से आपको समझ में आ जाएगा। सीक्वेंसली लिखी हुई है, बारह तरीके की है, ठीक है, फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक। और जो बीच वाला है वो है सेंसरी है कि मोटर है, वो इसमें मेंशन किया है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले वाली ऑल्फैक्टरी नर्व है जो कि नंबर वन है।
इसको बोलते हैं सेंसरी नर्व। ये जो है सेंसरी टाइप की नर्व होती है। और सेकंड होती है ऑप्टिक नर्व जो कि क्रेनियल सेकंड है, और ये होती है सेंसरी टाइप की नर्व। थर्ड है ऑक्यूलोमोटर नर्व, ये जो होती है मोटर टाइप की नर्व है, और जो इसका जो फंक्शन होगा ये मोटर फंक्शन करेगा। और जो ट्रोक्लियर नर्व है वो फोर्थ टाइप की नर्व है, ये मोटर है, मोटर टाइप की है। और जो ट्राइजेमिनल नर्व है ये बोथ होती हैं, सेंसरी का भी काम करेंगी, मोटर का भी काम करती हैं। और जो एब्ड्यूसेंट नर्व है वो है मोटर वाली नर्व है। और जो फेशियल नर्व है वो बोथ है, यानी कि मोटर और सेंसरी दोनों का काम करेंगी। और जो वेस्टिब्यूलो कॉक्लियर नर्व है ये सेंसरी नर्व है, ठीक है, जो कि एट्थ क्रेनियल नर्व है। और जो ग्लोस ग्लोसोफेरेंजियल नर्व है ये जो होती है नाइन नर्व होती है, ये बोथ टाइप की नर्व होती है, सेंसरी भी और मोटर भी। और जो वेगस नर्व होती है ये भी बोथ टाइप की है, सेंसरी और वेगस दोनों तरीके की नर्व है, ये हो गई टेंथ वाली। और जो एसेसरी नर्व्स हैं वो इलेवन वाली नर्व है, ये हो गई मोटर मोटर टाइप की नर्व है। और जो हाइपोग्लोसल हो गई ये ट्वेल्व टाइप की नर्व है जो कि मोटर नर्व है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद कर पाएंगे, इसके नेम भी और ये किस टाइप की नर्व है, ये जो निमोनिक्स इसके पास दिए हैं उस टाइप से इसके नाम है, ठीक है। जो रेड तरीके से वो आप इनको इस सीक्वेंस में याद कर सकते हैं कि कितने ओ पहले आए हैं, उसके बाद टी आया है, फिर ये आया है। तो इस निमोनिक का एक सेंटेंस याद कर लीजिए तो आपको पता चल जाएगा। और किस टाइप की नर्व है आपको लास्ट वाला निमोनिक याद कर लीजिए तो उस सेंटेंस से आपको पता चल जाएगा कि एस एस पहले आया है तो वो दोनों सेंसरी है, उसके बाद एम एम आया है तो दोनों मोटर है, फिर बी आया है तो फिर बोथ है। इस तरीके से आप, और बोथ का मतलब है वो दोनों तरीके की नर्व है, मतलब मोटर भी और सेंसरी भी, दोनों का काम करती है। तो जो क्रेनियल नर्व होती है इसकी जो हमारे पास जो क्रेनियल जो जो हमारे ब्रेन में जो होती है क्रेनियल नर्व, वो उसका जो पूरा एक सेट के उसमें होती है, पेयर में होती है वो, ठीक है। और वो ट्वेल्व पेयर में होती है नर्व, और ये डायरेक्टली हमारे ब्रेन से अराइज होती हैं। जो फर्स्ट टू नर्व्स होती हैं वो होती है ऑल्फैक्टरी और ऑप्टिक नर्व होती हैं, जो कि हमारे सेरिब्रम से अराइज होती हैं। और उसके अलावा जो बाकी जो होती है रिमेनिंग जो नर्व जो टेन वाली बची वो कहाँ से जो इमर्ज होती है वो होती है ब्रेन स्टेम से, ठीक है। यानी कि जो ब्रेन के जो इस ब्रेन स्टेम होता है जो कि नीचे होता है उसमें ब्रेन में, तो उससे वो निकलती हैं, ठीक है। यानी कि जो स्पाइनल कॉर्ड और अभी मैं आपको डायग्राम में दिखाऊंगी, वहाँ से जहाँ से स्पाइनल कॉर्ड स्टार्ट होता है उसके ऊपर वाला ब्रेन स्टेम होता है, वहाँ से ये अराइज होती हैं बाकी टेन नर्व्स, ठीक है। और जो इनके जो क्रेनियल जो नर्व्स होती हैं इनके जो नेम होते हैं वो इनके फंक्शन के अकॉर्डिंग इनके नेम दिए होते हैं, ठीक है। The name of the cranial nerve related to their function and they are also numerical identify identify in Roman number. आप इसको नेम से, जैसे इनका काम होता है वैसे इनके नेम से आप इसको समझ सकते हैं, उसी तरीके का इनका नेम होता है। और इनको जो होता है वन से लेकर ट्वेल्व तक का रोमन नंबर में इसको जो होता है आइडेंटिफाई किया जाता है, मतलब लिखा जाता है, इस तरीके से इसको डिनोट किया जाता है, ठीक है। देर आर ट्वेल्व नंबर, जैसे मैंने बताया आपको। ऑल्फैक्टरी नर्व जो होती है सी एन एस वन होगी, ऑप्टिक नर्व जो होगी सी एन एस टू हो गई, ठीक है। ओरिजिनेट होती है सेरिब्रम से, ये मैंने पहले स्लाइड में बता दिया। और जो क्रेनियल नर्व जो होती है थर्ड से लेके जो ट्वेल्थ तक होती है, यानी कि बाकी रिमेनिंग जो टेल टेन जो बची थी वो जो होती है ब्रेन स्टेम से अराइज होती है। मैंने अभी आपको फर्स्ट स्लाइड में बताया था। They can arise from the specific part of the brain, ठीक है। जो ब्रेन स्टेम का जो स्पेसिफिक पार्ट होता है, जैसे कि मिड ब्रेन हो गया, पोन्स हो गया, मेडुला हो गया, वहाँ से ये अराइज होती है जो टेन होती है रिमेनिंग, ठीक है। From a junction between two parts, यानी कि जो ब्रेन के जो दो जंक्शन होते हैं, जैसे मिड ब्रेन और पोन के बीच का जो दोनों को ज्वाइन करता है उसको जंक्शन बोलते हैं, तो वहाँ से ये अराइज होती है, ठीक है। ये देख लीजिए, तो ये हो गई मिड ब्रेन। तो ये मिड ब्रेन से जो होती है वो होती है ट्रोक्लियर नर्व जो होती है, यानी कि trochlear nerve come from the posterior side of the mid brain. Mid brain के पोस्टीरियर साइड से जो होती है ट्रोक्लियर नर्व जो होती है वो अराइज होती है। इट कैन बी लॉन्गर, यानी कि ये सबसे लॉन्ग बोन होती है, मतलब नर्व होती है। और जो मिड ब्रेन होता है, यानी कि मिड, जो मिड ब्रेन होता है वो जो पॉइंट, जो मिड ब्रेन का जो पॉनी, जो पॉन्टिन पॉन्टाइन जो जंक्शन होता है वहाँ से जो होती है थर्ड वाली जो नर्व होती है, यानी कि ऑक्यूलोमोटर जो वो होती है वो अराइज होती है। पोन से जो होती है ट्राई, ट्राई ये जो ट्राइजेमिनल जो होती है वो वहाँ से पोन से अराइज होती है, ठीक है। और जो पोन्स का और जो मेडुला का जो जंक्शन होता है उसको पोंटाइन जंक्शन भी बोलते हैं। वहाँ से जो होती है अब्यूडेंस और अब्ड्यूसेंस और फेशियल और वेस्टिब्यूलर जो होती है वो अराइज होती है। वेस्टिब्यूलो कॉक्लियर जो नर्व होती है वो यहाँ से अराइज होती है, ठीक है, पोन्स के और मेडुला के जंक्शन से, ठीक है। और जो मेडुला ऑब्लंगेटा होता है वो उसके जो पोस्टीरियर से कौन सी होती है, ग्लोसोफेरिंजियल, वेगस, एसेसरी और जो होती है वो अराइज होती है। और एंटीरियर से उसकी जो होती है वो हाइपोग्लोसल होती है, जो कि ट्वेल्थ वाली होती है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए आप इसको देख सकते हैं। सबसे ऊपर जो दो पेयर होते हैं वो होती है ऑल्फैक्टरी नर्व होती है, नंबर वन पे जो ऊपर आप देख रहे हैं इसके दो पेयर देख रहे हैं, ये ऑल्फैक्टरी नर्व के पेयर हैं। उसके बाद होते हैं ऑप्टिक नर्व के दो पेयर होते हैं, ये देखिए लेफ्ट एंड राइट। और उसके बाद हो गया ये नीचे ऑक्यूलो जो ऑक्यूलोमोटर नर्व होती है थर्ड वाली जो सबसे ऊपर होती है, जो कि यहाँ पे आपने देखा था, ये आपने देखा था ना कि जो ऑक्यूलोमोटर होती है मिड ब्रेन से जो होती है अराइज होती हैं। ये देखिए आप ऑक्यूलोमोटर, ये आप देख रहे हैं मिड ब्रेन से अराइज हो रही है, जो कि है ऑक्यूलोमोटर जो होती है मिड ब्रेन से सबसे लॉन्गी लंबी होती है। और जो ये होती है ट्रोक्लियर नर्व जो होती है, यानी कि फोर्थ वाली जो नर्व होती है वो यहाँ जो मिड ब्रेन का और जो पॉन्स के जो जंक्शन है यहाँ से अराइज हो रही हैं। और ट्राइजेमिनल जो नर्व्स होती हैं ये होती है, ये ये देखिए यहाँ से अराइज हो रही है पॉन्स के और इनके जंक्शन से। तो आप ये देख सकते हैं इनके मेडुला ऑब्लंगेटा और जो जो नीचे जो ये है स्टेम जो दिखा है मेडुला ऑब्लंगेटा, यहाँ से ये वाली अराइज हो रही है ग्लोसोफेरिंजियल, वेगस और एसेसरी और हाइपोग्लोसल। तो ये जो है इनको आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये इनकी पोजीशन है, ठीक है। तो ये मेडुला ऑब्लंगेटा से अराइज हो रही है शॉर्टली अगर देखा जाए, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। फिर है जो अगर हम देखें जो जो ईच जो क्रेनियल नर्व जो होती है वो जो होती है सेंसरी मोटर और बोथ तरीके की होती है, यानी कि कोई सेंसरी होगी, कोई मोटर होगी, कोई बोथ तरीके की होती है। अगर हम उसको सिंप्लिसिटली सिंप्लिसिटिकली अगर बोलें, यानी कि नॉर्मली अगर हम देखें तो वो तीनों काम करती हैं, कोई तो सेंसरी का काम करेगी, कोई मोटर का और कोई दोनों का, ठीक है। They can more specifically transmit, ये क्या करती है, स्पेसिफिक काम क्या होता है इनका, जो ट्रांसमिट करती है सेवन टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन को। There are unique to cranial nerve, जो कि क्रेनियल नर्व के लिए यूनिक होती है, यानी कि एक यूनिक काम करती है जो कि मैसेजेस को ट्रांसमिट करने का काम करती है, ठीक है। तो ये हो गई। और ये जो आप इसको देख सकते हैं सेंसरी एफरेंट मो, मोडेलिटीज़ जो होती हैं, ये देखिए अब मैं आपको डायग्राम से बता देती हूँ। जो एफरेंट होती है, जो येलो कलर से आप देख रहे हैं, और ये जैसे हैंड है, यानी कि यहाँ से जो है सेंसेशन कहाँ गया, एफरेंट का मतलब होता है कि जो सेंसेशन है वो हमारा कहाँ को जा रहा है, ब्रेन को जा रहा है, ठीक है। जो भी सेंसेशन है हमारे बॉडी पार्ट से ब्रेन को जा रहा है, मीन एफरेंट हो गया। मैसेजेस जो हो गया, मैसेज टू द ब्रेन वो हो गई फ्रॉम द बॉडी, वो हो गया एफरेंट। और जो सी एन एस है, यानी कि जो हमारा ब्रेन है, वहाँ से जो मैसेज बॉडी को जा रहा है, यानी कि जो भी रिएक्शन, जो भी मैसेज मिला ब्रेन को, कहाँ से, बॉडी के थ्रू जो भी मैसेज मिला, message from the body to the brain, उसने फिर उसको क्या किया, एक्ट किया, उसमें एफरेंट न्यूरॉन ने एक्ट किया जी, ठीक है। कुछ होती है एफरेंट न्यूरॉन जो कि बॉडी से मैसेजेस को कहाँ ले जाती है, ब्रेन को।
और जो बीच वाला है वो ब्रेन है, ये ब्रेन, ठीक है। और जो ग्रीन से है वो है ब्रेन से मैसेज बॉडी को दोबारा पास हो रहा है, यानी कि उसने क्या किया, जो मैसेज ब्रेन को मिला अब उसने उस पर रिएक्ट किया, मतलब वो हो गई कौन सी नर्व हो गई, वो हो गई इफ्रेंट न्यूरॉन हो गई, जो कि इफ्रेंट ने उसको काम किया उस पर। फॉर एग्जांपल जैसे ये हैंड है, अब इसको क्या मिल रहा है, सेंसेशन मिल रहा है कि इसको क्या लग रहा है, कुछ इसको सेंसेशन हो रहा है, तो एफरेंट ने यहाँ को दिया ब्रेन को। अब ब्रेन ने कहा कि क्लोज़ कर लो अपनी जो आ, मुट्ठी है उसको आप बंद कर लो हैंड को, तो ये इफ्रेंट ने उसको दिया, इसको इफ्रेंट न्यूरॉन ने मैसेज दिया, रिएक्ट किया उस पर, ठीक है। तो ये आपने इस तरीके से समझा होगा। अब देखते हैं इसके कुछ जो एफरेंट की जो क्या मतलब कैसे ये फंक्शन करता है। जो जनरल जो जनरल सोमेटिक सेंसरी है, जीएसएस बोलते हैं इसको, ये जनरल जो है सेंसेशन फ्रॉम द स्किन, ये जो है स्किन से सेंसेशन का काम करेगा, देता है, ठीक है। और जो जनरल विसरल सेंसेशन है, जी वी एस भी बोलते हैं इसको, ये जो होता है sensation from the viscera, viscera से सेंसेशन जाएगा ब्रेन के लिए। स्पेशल सोमेटिक सेंसरी का मतलब ट्रिपल एस, ठीक है, इसका मतलब है sensation derive from the ectoderm, यानी कि for for example sight, sound और बैलेंस का जो भी सेंसेशन है वो ब्रेन को जाएगा, ठीक है। स्पेशल सोमेटिक सेंसेशन सेंसरी बोलेंगे। और जो स्पेशल विसरल सेंसरी है एस वी एस, जो इसका फंक्शन है वो हो गया sensory derive from the ectoderm, endo sorry endoderm. ये जो होता है टेस्ट और स्मेल का, का, का सेंसेशन होता है जो कि ब्रेन को जाएगा, ठीक है। ये हो गए एफरेंट वाले, जो कि हमारे जो एफरेंट काम हो रहा है, ठीक है। अब इसके जो एफरेंट के देखिए सेंस जो फंक्शन हो गए ये, तो ये आप देख लीजिए विजन, ऑडिटरी और वेस्टिबुलर स्पेशल सोमेटिक एफरेंट में ये वाले आ गए। और स्पेशल जो येलो कलर से बीच में दिया राइट राइट साइड का बीच का या राइट साइड में जो येलो से दे रखा स्पेशल विसरल एफरेंट जो हो गए वो हो गया आपके ये ऑल्फैक्टरी और गस, यानी कि टेस्ट का और सूंघने वाला जो काम होता है, ठीक है, ये वाला काम हो गया स्पेशल विसरल एफरेंट का, ठीक है। और स्पेशल सोमेट जो रेड कलर से दे रखा इस ये हो गया स्पेशल सोमेटिक एफरेंट, जिसमें कि विजन, ऑडिटरी और वेस्टिब्यू वेस्टिब्यूलर का काम होता है। और जनरल सोमे जो ग्रीन से दे रखा जनरल सोमेटिक एफरेंट, इसका काम होता है सोमेटाइजेशन का, जैसे कि सोमेटो सेंसेशन का काम करते हैं, जैसे कि टच का, पोजीशन का, वाइब्रेशन का, पेन का, टेम्परेचर का सेंसेशन ये देते हैं, ठीक है। इसका मैसेज ये ब्रेन तक पहुंचाएंगे। और जनरल विसरल एफरेंट का काम होगा जो विसरो सेंसेशन, यानी कि जो हमारे विसरा का जो भी सेंसेशन होता है वो मैसेज जो होता है वो ब्रेन तक पहुंचता है, ठीक है। तो ये हो गया इसके फंक्शन, ठीक है। अब देखिए मोटर इफ्रेंट, अब इफ्रेंट का मतलब मैंने पहले बताया आपको कि जब अब ब्रेन से जो मैसेज है वो बॉडी को पास होगा, तो क्या हो गया कि जनरल सोमेटिक जो मोटर है वो क्या करेगा, स्केलेटल मसल्स को उसने काम किया, उसका फंक्शन होता है स्केलेटल मसल्स को, ब्रेन का जो काम है स्केलेटल मसल्स के लिए मैसेज देना हो गया, जीएसएम बोलेंगे ना, सोमेटिक जनरल सोमेटिक मोटर में आएगा ये। फिर जनरल विसरल मोटर में आएगा कि smooth muscles of the gut and autonomic motor को सेंसेशन मिला उस आ, ये मैसेज, ठीक है। फिर है स्पेशल विसरल मोटर, यानी कि स्पेशल विसरल मोटर में को एस वी एम भी बोलते हैं शॉर्ट में। ये होती है muscular muscles derive from the pharyngeal arch, जो हमारी फेरेंजियल आर्च होती है वहाँ का जो भी मसल्स होती है उसके लिए इसका काम मैसेज मिल रहा, ठीक है। फिर ये हो गई हमारी जो मैंने आपको बताया था जो असेसिंग क्रेनियल नर्व। अब हम इसको कैसे असेस करेंगे क्रेनियल नर्व को, ठीक है। ये तो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था डायग्राम के थ्रू। तो आप ये देखिए, सबसे पहले नंबर ऑफ जो नर्व होती है उसके नेम से, यहाँ पे इसका नेम है, नंबर और नेम नर्व का फर्स्ट वाले कॉलम में, दूसरे वाले में वो किस टाइप की नर्व है, ठीक है, सेंसरी है या मोटर है, और तीसरे वाले में वो क्या काम करती है, फंक्शन क्या है उसका। देन लास्ट वन इज, यानी कि जो लास्ट कॉलम है उसमें मेथड फॉर एग्जामिन नर्व, आप उसको कैसे एग्जामिन कर सकते हैं, यानी कि कैसे उसको how to assess the nerve, कैसे उसको असेस करेंगे, ठीक है। तो first one is olfactory nerve, वो होगी सेंसरी टाइप की, जैसे मैंने पहले स्लाइड में भी बताया था। उसका फंक्शन होता है सेंस ऑफ स्मेल, स्मेल को सेंस करने का होता है ऑल्फैक्टरी का, जैसे नाम से ही लग रहा है। और इसको एग्जामिन करने के लिए क्या होता है कि इसको आप क्या करेंगे, ईच नॉस्ट्रिल, यानी कि test each nostril for smell receptor with क्या करेंगे, वेरियस एजेंट एंड इंटरप्रिटेशन। आप क्या करेंगे, कुछ ऐसे एजेंट्स जो कुछ होते हैं उससे उसको आप ईच नॉस्ट्रल में स्मेल का टेस्ट करेंगे, उसका टेस्ट करेंगे कि कैसे उसको स्मेल आ रही है कि नहीं। कुछ चीज़ उसको सूंघने के लिए देंगे और बोलेंगे अब आप बताओ इसकी स्मेल क्या है, किस चीज़ की स्मेल आपको फील हो रही है, ठीक है। तो ये हो गया सेंस ऑफ स्मेल का काम होगा ऑल्फैक्टरी का। दूसरी हो गई ऑप्टिक नर्व, जो कि सेंसरी टाइप की नर्व होती है, इसका काम होता है सेंस ऑफ विजन, विजन का काम करेगी। इसमें क्या करेंगे आप, टेस्ट इसको चेक करने के लिए टेस्ट विजन फॉर इसमें अक्यूटी एंड विजुअल का कितने दूर तक का वो देख पाती है, कितने दूर तक वो देख पाता है, इसका आप काम करेंगे कि ये आप देख पा रहे हैं, इसको आप पढ़ के बताइए, ये सारा इसमें आप टेस्ट करके देखेंगे उसका विज़न कैसा है। फिर हो गया थर्ड वाला जो हो गया, जो होगी ट्रॉक्लियर जो होगी, ये सॉरी जो थर्ड हो गई, थर्ड है ऑक्यूलोमोटर। तो ऑक्यूलोमोटर जो होती है मोटर मो, इस, किस टाइप की होती है, मोटर टाइप नर्व होती है, और इसका काम होता है प्यूपिल को कंस्ट्रिक्शन और रेस्ट, आई आईलिड को रेस्ट करना, प्यूपिल को कॉन्स्ट्रिक्शन का काम करना, ये इसका फंक्शन होता है, कंस्ट्रिक्ट करना, ठीक है। तो इसको टेस्ट, टेस्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो प्यूपिलरी होगी, प्यूपिल में लाइट को डालना होगा, ठीक, प्यूपिल में उसकी टॉर्च की या जो बिल्कुल फाइन लाइट होती है, ताकि उसकी रिएक्शन को देखा जाएगा पीपल का कि वो कैसे रिएक्ट कर रही है उसमें, उसकी एबिलिटी देखी जाएगी कि वो उसको फिर बोल, वो ओपन करने में और क्लोज करने में आईलिड को उससे बोलेंगे आंखें बंद करो, अब ओपन करो, तो इस तरीके से उसका टेस्ट चेक कर सकते हैं आई को, ठीक है। फिर है ट्रॉक्लियर, ये जो होती है फोर्थ वाली होगी ट्रॉक्लियर जो नर्व होती है, ये होती है मोटर टाइप की नर्व होती है और इसमें जो होता है डाउनवर्ड इनवर्ड आई मूवमेंट होता है, ठीक है। ये वाला काम करती है नीचे को देखने का और ऊपर को देखने का। तो इसमें क्या होगा कि डाउनवर्ड होगा, इनवर्ड काम करेगी और इसको देखने के लिए आप क्या करेंगे, उसकी आई के मूवमेंट करवाएंगे, उसको ऐसे असेस करेंगे कि आप नीचे देखो, अब इधर देखो, ऊपर देखो, इस तरीके से आप उससे आई का मूवमेंट करवा के चेक कर सकते हैं कि वो ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, उसकी ये वाली नर्व, ठीक है। अब हो गई ट्राइजेमिनल नर्व जो हो गई, ट्राइजेमिनल जो नर्व होती है फिफ्थ नर्व हो गई, ये मोटर और सेंसरी दोनों टाइप की नर्व होती है। इसका काम होता है कि जॉ मूवमेंट करना, च्यूइंग करना और मैस्टिकेशन का काम, यानी कि चबाने का, चूसने का, ऐसा वाला काम होता है। सेंसेशन ऑन द फेस, और इसका जो ये तो मोटर वाला हो गया जो चबाने और ये सारा काम, और जो सेंसरी वाला काम है वो हो गया फेस और नेक में क्या होता है, सेंसेशन होना, उसका सेंसेशन का काम भी होता है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, पेशेंट से आपको कहना है कि अपने मुंह को क्या करो, ask patient to open and clench jaw while you palpate the jaw muscles. जब आप उसकी जॉ की मसल्स को पेल्पेट कर रहे होते हैं तो उससे कहते हैं अपने मुंह को खोलो और बंद करो, इस तरीके से आपको बोलना पड़ेगा उसके मुंह को चेक। जब उसके आप क्या करते हैं, पेल्पेट करते हैं जॉ मसल्स को, जॉ मसल्स को जब आप पेल्पेट करेंगे तो मुंह को ओपन और क्लोज करवा के उसको चेक करना होगा कि मसल्स कैसे उसकी हैं, काम कर पा रहा है कि नहीं। एंड क्या करना होगा, test face and neck for pain, और उसका जो पेन, अब ये तो था मोटर का काम, अब सेंसरी का काम कैसे करना होगा कि उसके जो फेस है और जो नेक है वहाँ पे पेन का सेंसेशन देना होगा और उसको देखना होगा कि उस कोई लाइट लाइट टच करेंगे और उससे पूछेंगे कि उसको कैसा फील हो रहा है, उसको टेस्ट पता चल रहा है, चेक हो रहा है नहीं, पेन हो रहा है कि नहीं, ये उसको पता करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद हो गई अब्ड्यूसेंट जो नर्व होती है वो मोटर टाइप की नर्व होती है, lateral movement of the eye करती है, यानी कि ये साइड वाला देखने का काम करेगी। और इसका जो काम, इसको जो चेक कर सकते हैं आप, test ocular movement in all direction, दोनों चारों तरफ से आंखें घुमा के दिखा देख, आप अब अपनी आईज़ को ऐसे मूव करो, राउंड में मूव करो, डायरेक्शन उसको बताएंगे तो आप ऐसे करके चेक कर सकते हैं इन मतलब लेटरल साइड के लिए आईज़ को ओपन मतलब घुमा के, ठीक है। तो ये बोल के उसको आप मोटर का उसका चेक कर पाएंगे। फिर है फेशियल जो नर्व होती है, ये सेवन टाइप की जो नर्व है, ये नर्व है फेशियल टाइप की, इसका फेशियल नाम, फेशियल नर्व होती है नाम इसका, और मोटर और सेंसरी दोनों तरीके की होती है। ये मसल्स ऑफ द फेस, यानी कि मसल्स जो होती है फेस की, इसका जो काम होता है मसल्स ऑफ द फेस और सेंस फॉर टेस्ट, यानी कि फेस की मसल्स के लिए इनका मोटर का काम करती है, उसको मूवमेंट करने का काम करती हैं। और ये सेंस के तरीके से देखा जाए सेंसरी में तो ये टेस्ट का सेंस का काम करती है, जो कि जो इसका जो टेस्ट होता है sense of the taste on the anterior two third of the tongue, जो हमारा आगे का जो टू थर्ड टंग होता है वहाँ तक का जो टेस्ट होता है उसका ये उसका जो सेंस देती है, ठीक है। और इससे पेशेंट को बोलेंगे कि अपनी आईब्रो को ऊपर करो और स्माइल करो, उसकी आईब्रो ऊपर करवाना, उसको स्माइल करवाना, और उससे कहेंगे अपने अपने टीथ दिखाओ, और उससे कहेंगे अपने पफ आउट करो, यानी कि अपने गाल फुलाओ, मुंह को मुंह में हवा भरो, मतलब गाल फुलाओ, ऐसे बोलना पड़ेगा। और test for the taste sensation, और उसको कुछ टेस्ट करने के लिए देंगे और फिर उससे पूछेंगे कि इसका टेस्ट कैसा है, तो उससे बहुत सारे एजेंट, खट्टा मीठा नमकीन जो भी है, उससे आप पता कर सकते हैं कि ये किस तरीके का टेस्ट है। तो दोनों तरीके का काम करती है फेशियल नर्व, ठीक है। तो इस तरीके से आप उसका चेक कर पाएंगे। जो जो अकॉस्टिक नर्व होती है, एयर टाइप की जो नर्व होती है वो होती है सेंसरी नर्व होती है। ये क्या करेगी, हियरिंग का सेंस देती है, ठीक है। इसमें आप हियरिंग का टेस्ट कर सकते हैं कि कितना सुनाई दे रहा है उसको, तो उसके हियरिंग आप इसमें टेस्ट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। फिर हो गई आपकी ग्लोसोफेरेंजियल जो नर्व होती है, मोटर और सेंसरी दोनों टाइप की नर्व होती है। और ये जो होती है फेरेंजियल मूवमेंट एंड सोलो का, ये जो मूवमेंट का, तो ये जो फेरेंज जो फेरेंक्स का जो मूवमेंट होता है वो मोटर नर्व है, इसलिए ये मूवमेंट कर पा रही है। और और जो और सोलो सोलो कर पा रहे हैं, निगलने का काम करता है। तो ये दोनों काम जो होते हैं मोटर नर्व, मोटर की नर्व है, मोटर नर्व है, इसलिए ये वाला काम कर पा रही है। और सेंस का काम कैसे करेगी, टेस्ट का काम करके, पोस्टीरियर जो हम जो posterior one third of the जो टंग होता है वो टेस्ट का काम करता है, तो उसका सेंस का काम करता है, उसको देने का टेस्ट टेस्ट का सेंस देता है। तो इसलिए ये दोनों टाइप की नर्व है, ग्लोसोफेरेंजियल नर्व, मोटर भी और सेंसरी भी। तो जब इसको टेस्ट करने के लिए पेशेंट से क्या बोलना पड़ेगा, आस्क the patient इन से आ, उससे बोलना पड़ेगा मुंह खोलो, आ करो, और पेशेंट को बोलना पड़ेगा जब वो आ करता है तो उसको ऑब्जर्व करना पड़ेगा उसके upward movement of the soft palate, जो सॉफ्ट पैलेट का जो अपवर्ड मूवमेंट है वो करना पड़ेगा आ करते आवाज़ करते समय। और उसका जो गैग रिस्पॉन्स है जब वो सॉलो करने के लिए बोलेंगे, और जो उसका गैग रिस्पॉन्स है साथ ही वो भी देखना पड़ेगा कि वो कैसा रिस्पॉन्स है, कुछ आवाज़ आ रही है या ठीक से, और नोट करना पड़ेगा एबिलिटी टू सॉलो, वो उसको प्रॉब्लम हो रही है सॉलो करने में या इजीली सॉलो कर पा रहा, कोई भी चीज़ निकल पा रहा है, वो इसको आपको समझ में आएगा। और टेस्ट फॉर टेस्ट, उसको जो है वेरियस एजेंट देंगे, जैसे पहले आपने टेस्ट का किया था टंग का, तो वो आप उससे पता कर पाएंगे कि किस तरीके का टेस्ट है। अब देखिए जो वेगस नर्व है उसका जो काम होता है, ये इसमें जो होता है ये मोटर सेंसरी नर्व होती है, इसका भी काम होता है सोलो का काम होता है, निगलने का और बोलने का, दोनों का काम होता है वेगस का। ये क्या करती है, आज पेशेंट, इसको चेक करने के लिए आप पेशेंट से बोलेंगे निगलो और बात उससे बोलेंगे अब निगलो और उससे कुछ पूछ बात करेंगे तो आप उसकी बात करने से उसकी जो आवाज़ की जो हॉर्सनेस है उसको चेक करेंगे कि कैसी आवाज़ आ रही है, फ़ाइन है या हॉर्सनेस है, और पेशेंट सॉलो कर पा रहा है कि नहीं, ये सब चीज़ें आपने इसमें देखनी, टेस्ट कर, इससे ऐसे असेस कर सकते हैं वेगस नर्व को, ठीक है। फिर है एसेसरी जो नर्व होती है वो मोटर और सेंसरी दोनों तरीके की नर्व होती है। इसमें भी आप जो होती है मूवमेंट करना पड़ता है, जो शोल्डर का मूवमेंट है वो इसमें मसल्स का, जो शोल्डर की जो मसल्स की जो मूवमेंट है वो इसमें करते हैं, movement of the shoulder muscle, जो शोल्डर मसल्स को मूवमेंट करने का इसका काम होता है। इसको चेक करने के लिए आपको पेशेंट से बोलना पड़ेगा अपने जो शोल्डर है उसको शक करो, यानी कि उसको झटको थोड़ा हिलाने के लिए बोलना पड़ेगा, और ये आप उससे करा सकते हैं। तो और जो लास्ट वाली है जो ट्वेल्थ नर्व जो है वो है हाइपोग्लोसल नर्व हो गई, ये मोटर टाइप की नर्व होती है, ये मूवमेंट करती है टंग को स्ट्रेट और मतलब जो टंग का मूवमेंट है उसको रखती है, मतलब टंग के मूवमेंट के लिए ये काम करती है, मूवमेंट करती है, ठीक है। इसमें पेशेंट को बोलना पड़ेगा कि अपनी टंग को प्रोड्यूस करो, बाहर निकालो, उससे बोलना पड़ेगा अब इसको पुश करो, अंदर करो, इस तरीके से आपको बोलना पड़ेगा, ठीक है। एंड उसको बोलना पड़ेगा चीक में उसको टच करो अंदर से टंग को, मतलब घुमाने के लिए टंग को बोलना पड़ेगा आपको, तो मूव करने के लिए मूवमेंट ऑफ द टंग, ठीक है। तो ये है ग्लोसोफेरेंजियल का काम होता है, सॉरी ये हाइपोग्लोसल का काम होता है, और ये होती है मोटर नर्व, ठीक है। तो ये देखिए ट्वेल्थ नर्व है, इलेवेंथ हो गई, ये जो दोनों टेन टेन है ये थोड़े बाय मिस्टेक हो गया, तो ये आप देख लीजिए खुद ही, ये ट्वेल्थ हो गई, ये इलेवेंथ है बीच सबसे नीचे की, और ये जो वेगस है वो टेन नर्व है, ठीक है। ये इलेवेंथ वाली में थोड़ा मिस्टेक हो गया, ये जो नंबर में, बाकी रोमन के नंबर में, बाकी तो सब ठीक है। तो guys thank you for watching and like share comment subscribe this channel, और होप आपको समझ में आया होगा। तो मिलेंगे फिर नए वीडियो में, ठीक है। चलिए गुड बाय, टेक केयर।